Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel, myself randeepsingh और हम एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल डिस्कस करने जा रहे हैं, एग्जांपल नंबर 17। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसके पहले के जो एग्जांपल्स हैं वो बिल्कुल सिंपल मेथड है, वो आप जनरल मेथड से भी मतलब खुद की समझ से भी कर सकते हो। लेकिन यहाँ इसके बाद के जो एग्जाम्पल है 17 के बाद से, वहां आपको क्या लगाना पड़ेगा, आपको फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट और सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट, इन दोनों में से कोई एक मेथड लगाना पड़ेगा। आप इस तरीके से अपने मेथड को जस्टिफाई करते हैं, ये चेक करना पड़ेगा। तो इसके बाद इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम दो मेथड सीखेंगे, तो इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको दोनों मेथड सॉल्व करके बताऊंगा, आपको अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से दोनों मेथड समझ लेना है, ठीक है। फिर मत कहना कि सर ये वाला मेथड सिखाओ, ये वाला मेथड सिखाओ, तो एक एग्जाम्पल में दोनों मेथड बता देता हूँ आपको। इंट्रोडक्शन पार्ट में मैंने मेथड नहीं सिखाए थे कैसे करते हैं, तो मैंने ये कहा था आपको एग्जाम्पल से सीखना, आप क्वेश्चन से सीखना आप। तो यहाँ पर मैं वही चीज करूंगा। सबसे पहले फर्स्ट मेथड, फर्स्ट मेथड क्या है आपका, फर्स्ट डेरिवेटिव, एक minute, test, first derivative test है आपके पास, ठीक है सर। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट है, कैसे करेंगे? सबसे पहले गिवन फंक्शन लिखो, एक मिनट ब्लैक यूज कर लूं। सर गिवन फंक्शन क्या है मेरे पास, f x equals to x cube minus three x plus three. अब क्या करूं मैं इसका, सर इसका मैं डिफ्रेंशिएट करता हूं, wait a minute, differentiate with respect to x. अगर ऐसा करते हैं हम तो f dash x equals to, देखो डेरिवेटिव कैसे करते हैं अपन, d upon d x x cube का किया, minus d upon d x three x का किया, फिर d upon d x three का किया। ऐसे करते हैं डिफ्रेंशिएट। एक्स क्यूब पर डिफ्रेंशिएट कैसे होता है सर, पावर आगे आती है, पावर में से कम हो जाता है, ये थ्री कांस्टेंट है, एक्स का कितना हो जाएगा आपके पास वन हो जाएगा, और ये कांस्टेंट है। ये हुआ three x square minus three आपके पास एफ डैश एक्स। बताओ यहाँ तक समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। क्या करना है आपको, सिंपल है, put f dash x equals to zero put कर दो, तो करो zero, three x square minus three equals to zero put किया। क्या करें सर, थ्री कॉमन लिया, x square minus one equal to zero किया, थ्री और एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर मैं वन का स्क्वायर मान सकता हूँ, तो क्या होगा सर ये एक्स प्लस वन और एक्स माइनस वन। बताओ ये चीज समझ में आई क्या? हाँ सर आ गई। अब क्या करना है आपको, x plus one equals to zero करना है, तो एक्स की वैल्यू माइनस वन आ जानी है, और x minus one equals to zero करना है, एक्स की वैल्यू प्लस वन आ जानी है। ये आपने दो वैल्यू इस तरीके से बनाई। आप ऐसे भी कर सकते थे, थ्री कोमा भेज सकते थे, थ्री से थ्री कट करते वन आता, एक्स का स्क्वायर हटाते, रूट लगाते वन के ऊपर, रूट खुलता तो प्लस माइनस वन निकल जाता ऑटोमेटिकली। ये भी कर सकते हो, इस तरीके से फैक्टर्स करके भी कर सकते हो। हम मोस्टली क्वेश्चन फैक्टर से यूज करते हैं। अब आपके पास दो वैल्यू आ गई, अब कुछ नहीं करना आपको, नंबर लाइन बनानी है सिंपली। देखो वेट मिनट, सर ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है। यहाँ मैं आपके पास माइनस वन मान रहा हूँ, यहाँ मैं आपके लिए प्लस वन मान रहा हूँ, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इन इंटरवल के अंदर minus infinity to minus one, minus one to one, one to, इनमें बताना है कि एफ डैश जो है वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। समझ में आ रहा है? ठीक है। एफ डैश है कितना आपके पास, पहले वो देख लो sir, three x square minus three. अब आप माइनस इन्फिनिटी से माइनस, सॉरी माइनस वन से माइनस इन्फिनिटी कोई भी वैल्यू चूज करो अपनी मर्जी, जो आपको सही लगे। आप चाहो तो माइनस टू कर सकते हो, पॉइंट में भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। हम यहाँ पे सिंपली माइनस टू करते हैं। यहाँ आप माइनस टू करो, माइनस टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व में से कुछ भी जाएगा तो पॉजिटिव बचेगा। यानी यहाँ आपका एफ डैश जो है, रेड से लिख लेता हूँ इसको मैं, एफ डैश जो है ये क्या है भैया, पॉजिटिव है, यानी इंसान ग्रेटर देन जीरो है। आप ये भी लिख सकते हो और पॉजिटिव भी लिख सकते हो, जैसा आपको सूटेबल लगे। माइनस वन से वन के बीच में कोई वैल्यू चूज करो, लाइक मैंने जीरो पुट कर लिया, जीरो से इनको मल्टीप्लाई करूंगा जीरो हो जाएगा तो माइनस थ्री बचेगा। तो इस इंटरवल में आपका एफ डैश जो है वो क्या है भैया, नेगेटिव है, या फिर आप इसको लेस देन जीरो भी लिख सकते हो। फिर वन से इन्फिनिटी के बारे में चूज करना है तो आप टू चूज कर लो, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ट्वेल्व, यहाँ पर भी क्या आ रहा है मेरे पास, पॉजिटिव आ रहा है। अब ये तीनों इंटरवल आपको समझ में आ गए होंगे, इन इंटरवल में क्या साइन है वो समझ में आ गए होंगे। हाँ सर समझ में आ गए। अब मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मैं ये कह रहा हूँ कि at x equals to minus one f dash x sign changes positive to negative. क्या लिखा मैंने कि आपका जो एफ डैश एक्स है उस पर जो साइन चेंज हो रहे हैं वो कहां से हो रहे हैं भैया, वो हो रहे हैं सर पॉजिटिव से नेगेटिव। अगर पॉजिटिव से नेगेटिव साइन चेंज हो रहे हैं तो मैं क्या कहूंगा सर, मैं कहूंगा आपके लिए कि x equals to minus one is a point of point of local maxima. ये भी मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया है, आप इंट्रोडक्शन पार्ट देखोगे आपके सारे सारे डाउट निकल जाएंगे, मान के चलो। तो जब पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हो रहा है और जिस पॉइंट पर हो रहा है उस पॉइंट को हम क्या मानते हैं, लोकल मैक्सिमम मानते हैं। अब यहाँ पे लोकल मैक्सिमम वैल्यू पूछी नहीं है, लेकिन मैं फिर भी निकाल के दिखा रहा हूँ आपको, है ना। लोकल मैक्सिमम वैल्यू पूछी नहीं, फिर भी निकाल के दिखा रहा हूँ। ये जो पॉइंट है इसको फंक्शन में पुट करो। सर फंक्शन क्या है मेरा, f x equals to x cube minus three x plus three. यहाँ आप एफ की वैल्यू माइनस वन पुट करो, सॉल्व करो, minus one plus three plus three in the sense five. ये जो फाइव है ना इसको क्या कहते हैं हम, इसको कहते हैं sir local maximum वैल्यू, और ये लोकल मैक्सिमा है। पॉइंट समझते हो, जिस पॉइंट के ऊपर निकल रहा होता है ना उसको तो कहते हैं उस पॉइंट को लोकल मैक्सिमा, और लोकल मैक्सिमम वैल्यू उस पॉइंट को फंक्शन में पुट करना होता है आपको, इस तरीके से लोकल मैक्सिमम वैल्यू निकालते हो। बताओ समझ में आ गया क्या? हाँ सर समझ में तो आ गया, लेकिन अभी एक ही पार्ट हुआ है, अभी at x equals to plus one पे बचा है ना, पीछे आ जाओ आप, at x equals to plus one. अब आप देखो f dash x sign changes, अब देखो पॉजिटिव है, पॉजिटिव के लिए साइन क्या हो रहा है सर, नेगेटिव से पॉजिटिव चेंज हो रहा है। क्या हो रहा है, नेगेटिव से पॉजिटिव चेंज हो रहा है। अगर ये पॉजिटिव से नेगेटिव चेंज हो रहा है तो हमारा x equals to plus one जो होगा is a point of local minima हो जाएगा। बताओ होगा नहीं होगा? हाँ सर हो तो जाएगा। क्यों वहां समझ में आया? क्योंकि सर ये नेगेटिव से पॉजिटिव बदला है। और अगर आपसे लोकल मिनिमम वैल्यू पूछे तो आपको कुछ नहीं करना, आपके सामने फंक्शन है ये x cube minus three x plus three, या आप ये वैल्यू पुट कर दो one, one cube minus three one plus three, one का cube one minus three plus three, सही है ना? तो वन का क्यूब थ्री वन ज़ा थ्री कैंसिल आउट, और ये वन। इसको क्या कहते हैं हम सर? इसको कहते हैं हम लोकल मिनिमम वैल्यू। देखो ये आप जैसे फंक्शन वैल्यू पुट करी उसको कहते हैं लोकल मिनिमम वैल्यू, और जिस पॉइंट पर आपका जो नेगेटिव से पॉजिटिव आ रहा है उसको कहते हैं लोकल मिनिमा। बताओ समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। तो इस क्वेश्चन के लिए मैं लास्ट में लिखूंगा हैंस लोकल, ऐसे लिख देता हूं, पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा कितना निकला था हमारे पास पीछे, माइनस वन, और पॉइंट ऑफ, आप directly local maxima local minima भी लिख सकते हैं, कोई ऐसा इश्यू नहीं है। मिनिमा सर मिनिमा निकला हमारे पास प्लस वन। बताओ ये समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। ये हो गया आपका सॉल्यूशन कंप्लीट। अब ये अपन ने फर्स्ट डेरिवेटिव से किया, अब यही क्वेश्चन मैं आपको सेकंड डेरिवेटिव से बताऊंगा, देखना उससे कितना आसान है और क्यों बच्चे मोस्टली वही यूज करते हैं। आ जाओ अब अपन इसी क्वेश्चन का सेकंड मेथड सीखने वाले हैं। ठीक है भाई, क्या कहता है सेकंड मेथड आपका? ये कहता है हमें सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट करो आप। ठीक है भाई करो। पहले फंक्शन जो गिवन है वो देखो, x cube minus three x plus three. ठीक है सर, ब्लैक पे आ जाते हैं अपने, ऑल ब्लैक। इसका हम करेंगे यहाँ पे डिफ्रेंशिएट। ब्लैक नहीं हुआ, क्या बात है, ओके Differentiate with respect to x. F dash x कितना निकलेगा सर, ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा थ्री सिंपल। अब वही चीज वापस करो, put f dash x equals to zero. Method बता रहा हूँ आपको, ये वाला मेथड लोगे तो फिर ये पूरा मेथड ले लेना आप। तो सर ये three x square minus three equals to zero, three common लिया, एक्स स्क्वायर माइनस वन, क्या करना है, x plus one, x minus one, x की वैल्यू वन आ गई और एक एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई। ये पॉइंट निकालने तक तो सब कुछ सेम ही चलता है, कुछ ऐसा नहीं है, पॉइंट निकालना है आपको सिंपली। अब क्या करना है आपको, अब है इंपॉर्टेंट बात आपके लिए, वो सुनो। अब आपको क्या करना है, अब आपको अगेन डिफरेंशिएट करना है। क्या करना है, again differentiate f dash x. जो एफ डैश एक्स है उसके बाद फिर से कर दो, तो पहले तो एफ डैश एक्स लिखो क्या है। अब यहाँ इसका डबल डिफरेंशिएट कर दो। डबल डिफरेंशिएट कैसे होता है सर, ये आगे आएगा सिक्स एक्स हो जाएगा, ये आगे आया तो टू थ्री सा सिक्स हुआ और इसका जीरो हो गया, तो लिखने की जरूरत नहीं है। ये आ गया आपके पास सिक्स। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है सर? नहीं है। क्या करना है, first put x equals to, x equal के अंदर क्या पुट करो, एक बार पॉजिटिव का वन पुट करो, एक बार पॉजिटिव का वन पुट करो। F double dash one put करने पर कितना आ रहा है आपके पास, सिक्स वन जा सिक्स, यानी कि सर ये ग्रेटर देन जीरो है क्योंकि सर ये पॉजिटिव है। अब आप मुझे देखो पीछे आ जाओ, आप पीछे आओ, पीछे पीछे पीछे। पॉजिटिव वन आपका मिनिमा था ना, बिल्कुल था। यहां पर कंसेप्ट थोड़ा सा उल्टा है सर। कैसे उल्टा है कंसेप्ट? अगर वैल्यू रखने पर एफ डबल डैश, अगर कोई भी एट एक्स इक्वल्स टू कोई भी वैल्यू रखने पर डबल डैश जो है वो अगर पॉजिटिव आ जाती है आपके पास वैल्यू, तो आप उसको क्या मानोगे, लोकल मिनिमम मानोगे। तो x इक्वल्स टू वन क्या है आपके पास, लोकल मिनिमा होगा। ये उल्टा है, अगर पॉजिटिव आए तो मिनिमा मानना और नेगेटिव आए तो मैक्सिमम मान लेना, समझ गए। ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है, उल्टी वाली चीज। फिर वही चीज है, अगर आपको लोकल मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो आपको इसको क्या पुट करना पड़ेगा, फंक्शन में इसको आप वन पुट करेंगे, फंक्शन में वन पुट करेंगे, यहाँ वन का क्यूब, यहाँ थ्री वन सा थ्री हो गया, थ्री से कट गया, वन आ गया, और ये जो वैल्यू है आपके पास, ये क्या है आपके पास, लोकल मिनिमम वैल्यू। वही क्वेश्चन है, बस सॉल्यूशन देखो इस तरीके से कर दिया मैंने। अब आ जाओ, एक और वैल्यू रखनी है अभी आपको, अभी तो एक ही रखनी है अपन ने, सेकंड मेथड चल रहा है, आप चाहो तो कोई भी एक कर सकते हो, मैंने दोनों बता दी, एक बार आप नोट डाउन कर लें ताकि वो समझ में आ जाए दोनों मेथड लगाते कैसे। X इक्वल्स टू वन लगाया, आ जाओ पीछे। अब मैं x इक्वल्स टू क्या लगाऊंगा सर, माइनस वन।
Put x equals to minus one in f double dash x. Sir f double dash x मेरे पास क्या है, सिक्स एक्स है, यहाँ माइनस वन लगाया, माइनस वन आया, यानी कि लेस देन जीरो है क्योंकि ये नेगेटिव वैल्यू है। अगर नेगेटिव वैल्यू है तो x equals to minus one को आपको क्या मानना है, इज लोकल मैक्सिमम मानना है, उल्टा नेगेटिव आए तो मैक्सिमम मानना, पॉजिटिव आए तो मिनिमम मानना। ये आ गया समझ में? हाँ सर। अब इसी वैल्यू को फंक्शन में पुट करके कर सकते हैं हम, f की वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो माइनस वन का क्यूब माइनस वन, माइनस वन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सब प्लस थ्री, और ये प्लस थ्री यानी कि फाइव, एफ माइनस वन आपके पास फाइव जो है वो क्या आया आपके पास सर, ये आया मेरे पास लोकल मैक्सिमम वैल्यू। देखो आप शुरू शुरू में फाइव आपका लोकल मैक्सिमम वैल्यू आ रहा था, हाँ सर आ रहा था। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया। यहाँ पर भी हम लास्ट में लिख सकते हैं इस तरीके से, hence x equals to plus one जो है वो आपका लोकल मिनिमा है और x equals to minus one ये लोकल मैक्सिमा है। अब बताओ क्या समझ में नहीं आया। दोनों मेथड करा दिए मैंने, आप किसी भी क्वेश्चन में पुट, अब मैं अपनी मर्जी से किसी भी क्वेश्चन में कोई भी मेथड लगाऊंगा तो आप कमेंट सेक्शन मत टाइप करना कि सर आपने इसको फर्स्ट से क्यों नहीं किया, सेकंड से क्यों किया, अपनी मर्जी है, आप चाहे जिससे लगाओ, कोई ऐसा इश्यू नहीं, दोनों से आंसर सही बैठेगा, समझ गए। बस ये ध्यान रखना कि जब सेकंड डेरिवेटिव करते हैं उसके अंदर जब हम at x equals to zero वाली, एट एक्स की वैल्यू जो पुट करते हैं, कौन सी वाली वैल्यू जो हम फर्स्ट डेरिवेटिव से इक्वल करके निकालते हैं, कौन सी वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू, ये जो हमने वैल्यू निकाली, जब ये हम सेकंड डेरिवेटिव में पुट करते हैं तो अगर पॉजिटिव आया ना तो फिर आप उसको मिनिमम मानना उल्टा, और अगर नेगेटिव आए आपके पास तो आप उसको मैक्सिमम मानना। ये याद रखने वाली चीज है, अगर ये भूल गए तो आपका सेकंड डेरिवेटिव गलत हो जाएगा। बताओ समझ में आ गया क्या? हाँ सर, तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर 17 कंप्लीट। वैसे छोटा था क्वेश्चन, मैंने थोड़ा लेंथी करा दी क्योंकि सारे पॉइंट्स इसी में मैंने फिट कर दी है, ठीक है, ताकि आपको बार बार मेथड वगैरह सिखाने की जरूरत ना पड़े। क्लियर है यहाँ तक? ओके, कंप्लीट है आपका एग्जाम्पल नंबर 17। कोई और डाउट लगे कमेंट सेक्शन बताना, वैसे कोई आएगा नहीं, मैंने सब कुछ बताने की कोशिश करी है, आप फिर भी कुछ छूट जाए तो आप बता देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।